नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। आज की बड़ी खबर, अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती में हरियाणा का नाम रोशन करने वाली महिला पहलवान बबीता फोगाट ने आज खेल उपनिदेशक पद से इस्तीफा दे दिया है। फिर से राजनीति में एंट्री करने के लिए उन्होंने खेल उपनिदेशक पद से इस्तीफा दिया है। बबीता ने बुधवार की दोपहर यह इस्तीफा चंडीगढ़ में हरियाणा खेल विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव को दिया। बबीता फोगाट ने हरियाणा के खेल उपनिदेशक पद से इस्तीफा दिया है। उन्होंने इसका कोई कारण नहीं बताया। बबीता ने अपना त्याग पत्र खेल विभाग के प्रधान सचिव को भेजा है। बबीता को कुछ दिन पहले इस पद पर नियुक्त किया गया था। इस पर कुछ पूर्व खिलाड़ियों ने सवाल उठाए थे। इन खिलाड़ियों का कहना था कि किसी राजनीतिक पार्टी से जुड़ने के कारण किसी खिलाड़ी को खेल से जुड़े पदों पर नियुक्त कर देना गलत है। बबीता ने अभी इस्तीफे को लेकर कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया है। बबीता ने भाजपा की टिकट पर पिछला विधानसभा चुनाव लड़ा था। बबीता फोगाट अपने बयानों और ट्वीट को लेकर अक्सर चर्चाओं में रही है। पहले हरियाणा सरकार से टकराव के बाद बबीता फोगाट ने 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की थी। उनको इस चुनाव में पराजय का सामना करना पड़ा। इसके बाद वह अपने ट्वीट और सोशल मीडिया पर पोस्ट को लेकर चर्चाओं में रही। मीडिया से अनौपचारिक बातचीत में उन्होंने साफ कर दिया है कि वह अब बिहार और बड़ौदा में भाजपा के लिए प्रचार करेगी। पिछले साल विधानसभा चुनाव से पहले बबीता फोगाट ने हरियाणा पुलिस की नौकरी से इस्तीफा देकर भाजपा का दामन थाम लिया था। भाजपा ने विधानसभा चुनाव के दौरान बबीता फोगाट को दादरी हलके से विधानसभा चुनाव में उतारा था। बबीता चुनाव हार गई। हारने के बाद वे सक्रिय राजनीति से दूर रही। हाल ही में मनोहर सरकार ने बबीता फोगाट को खेलकूद विभाग में उपनिदेशक के पद पर तैनाती दी थी। यह उनकी दूसरी नौकरी थी। इस पद पर रहते हुए भी बबीता फोगाट ने राजनीतिक सक्रियता बरकरार रखी। इसी बीच बुधवार को बबीता फोगाट ने हरियाणा खेलकूद विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव को पत्र भेजकर अपने पद से इस्तीफा दे दिया। हालांकि अपने इस्तीफे में बबीता फोगाट ने नौकरी छोड़ने के पीछे व्यक्तिगत व्यवस्थाओं का हवाला दिया है। बबीता ने अपने इस्तीफे को एक माह का नोटिस मनाने का आग्रह करते हुए कहा है कि वह अब इस नौकरी में नियमित सेवाएं देने में असमर्थ है। बबीता फोगाट के इस्तीफे के बाद यह माना जा रहा है कि वह अब बिहार और हरियाणा के बड़ौदा में होने वाले उपचुनाव में प्रचार करते नजर आएंगी। आपको बता दें कि बबीता अब प्रदेश की राजनीति में पूरी तरह से सक्रिय होना चाहती है, जिसके लिए प्रधान सचिव को इस्तीफा भेजा गया। बबीता रेसलिंग में अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी है। उन्होंने 2018 में गोल्ड कोस्ट में खेले गए तिरपन किलो महिला कुश्ती स्पर्धा में सिल्वर मेडल अपने नाम किया था। उन्होंने 2010 दिल्ली कॉमनवेल्थ में रजत और ग्लासगो में 2014 में स्वर्ण पदक जीता था। उनके पिता और कोच महावीर फोगाट को द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित भी किया जा चुका है।
बबीता 2019 में दादरी विधानसभा क्षेत्र से भाजपा की प्रत्याशी भी रह चुकी है। बता दें कि चरखी दादरी के गांव बलाली निवासी बबीता फोगाट ने पिछले विधानसभा चुनाव से पहले हरियाणा पुलिस की नौकरी छोड़कर बीजेपी ज्वाइन कर ली थी। उन्होंने चरखी दादरी विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी के टिकट पर चुनाव भी लड़ा था, जिसमें वह तीसरे नंबर पर रही थी। बीजेपी के नेता के रूप में कार्य कर रही बबीता फोगाट को इसी साल 30 जुलाई को खेल विभाग का उपनिदेशक बनाया गया था। मात्र दो माह में ही बबीता का इस्तीफा देने का चर्चे का विषय बना हुआ है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।